Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन, वो भी पूरे सिलेबस के साथ। ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो यूनिट करवाने या दो चैप्टर के बाद हम आपसे बोले कि आपको फी पे करना है, ऐसा नहीं है। सारे चैप्टर्स होंगे, सारे एमसीक्यूज होंगे, रिवीजन होंगे और साथ ही साथ होगी एग्जाम की तैयारी। तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर टू का हमारा नेक्स्ट टॉपिक। लेकिन उससे पहले मैं आपको याद दिला दूं कि ये है आपके वो सारे टीचर्स जो आपको हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स और संस्कृत ये सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं, क्योंकि इनका साथ होगा तभी तो हम होंगे कामयाब और हमें अच्छे अच्छे नंबर्स मिलेंगे। चलिए तो ये इसी अच्छी बात से अब शुरुआत कर देते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि भाई न्यूट्रिशन क्या है, मतलब बेसिकली, और हमें इतना सारे तरीके का फूड आइटम हम क्यों खाते हैं। तो आपको पता चल गया कि भाई इतने सारे तरीके की फूड वैरायटी इसलिए खाते हैं क्योंकि हर फूड आइटम से हमें डिफरेंट तरीके का न्यूट्रिशन मिलता है, क्योंकि फूड में बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं और वो nutrients हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं। तो अब ये nutrients क्या हैं और कौन-कौन से टाइप के होते हैं, चलिए इनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले nutrients क्या है, इस चीज़ को अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो we know that each dish is usually made up of one और more ingredients which we get from the plants और एनिमल्स। तो वेल आपको पता है कि अगर एक फूड आइटम है तो वो फूड आइटम बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स से मिलकर के बना होता है। उसमें से कुछ हमें प्लांट से मिलता है, कुछ एनिमल्स से मिलता है। सो, ये जो डिफरेंट तरीके का फूड आइटम है, ये डिफरेंट तरीके का फूड आइटम हमें अलग-अलग तरीके का न्यूट्रिशन देता है। जैसे कि आपने जब किसी एक पर्टिकुलर चीज़ में वेजिटेबल्स भी डाल दिए, मिल्क भी ऐड कर दिया, या फिर अपन ने, आ, उसमें कुछ ऐसे खट्टी चीज़ें डाल दी, मीठी चीज़ें डाल दी, तो वो सारे अलग-अलग स्पेशलिटी के चीज़ें हैं, सब में अलग-अलग तरीके का कंटेंट होगा, अलग-अलग तरीके का न्यूट्रिशन होगा, तो वो सब मिल जाएगा और आपकी बॉडी को मिलेगा। So different foods provide different types and amount of key nutritions nutrients. It is important to choose a variety of foods from within each food group. तो हर एक फूड ग्रुप से हमें वैरायटी ऑफ फूड को लेना चाहिए। जैसे इसका मतलब क्या है कि nutrients आपको बेसिकली मिलते कहाँ से हैं, तो nutrients हमें डिफरेंट फूड आइटम से मिलेंगे। तो डिफरेंट फूड आइटम को हमें खाना चाहिए, मतलब हर ग्रुप का हर एक चीज़ आप खाइए। जैसे कि अगर आपको आप एनिमल प्रोडक्ट्स नहीं खाते हैं, एग भी नहीं खाते, नॉनवेज भी मतलब मीट या चिकन नहीं खाते, तो आपको मिल्क ज़रूर पीना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अगर आप किसी पर्टिकुलर ग्रुप में से, किसी वेजिटेबल के ग्रुप में से कोई दो तीन वेजिटेबल नहीं खाते, आपको पम्पकिन नहीं पसंद, तो लेकिन बाकी की चीज़ें खाइए। किसी फ्रूट में आप जैसे चीकू नहीं खाते तो बाकी के फ्रूट्स खाइए, ताकि आपको अलग-अलग तरीके के वैरायटी से अलग-अलग तरीके का न्यूट्रिशन मिल सके। So as a bonus, choosing a variety of foods will help to make your meal interesting so that you can so, uh, that you don't get bored with your diet. Well, अगर आपने इतना सारे तरीके का न्यूट्रिशन चूज किया तो आप अपनी डाइट से भी बोर नहीं होंगे। तो ये न्यूट्रिएंट, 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 ये बार-बार क्या है ये चीज़? तो भाई nutrients are the component of food Found in food which are essential for the human body. तो भाई फूड के वो सारे कंपोनेंट्स, ठीक है, सिंपल सी डेफिनेशन है, फूड के वो सारे कंपोनेंट्स जो कि हमारी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड है उन्हें हम nutrients कहते हैं। तो कुछ nutrients जिनके नाम मैं आपको ऑलरेडी बताई थी वो है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, vitamins, minerals and water, proteins, ठीक है, ये सभी क्या हैं, ये सभी वो सारे कंपोनेंट्स हैं फूड के जिनको हम nutrients कहते हैं। So they are characterised as, जैसे प्रोटीन, fats, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट को अपन शुगर या डाइटरी फाइबर भी कह सकते हैं, विटामिन्स, मिनरल्स एंड वाटर। तो ये सब क्या है, ये वो सारे कंपोनेंट हैं जिनसे मिलकर के एक फूड बनता है, जिनके अंदर ये फूड के अंदर ये सारी चीज़ें होती हैं जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है। सो nutrients का अगर अपन ग्रुप देखें तो अपन उसको इस तरह से क्लासीफाई या डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले लिखा हुआ है कंपोनेंट ऑफ फूड, है ना। तो कंपोनेंट ऑफ फूड को तीन कैटेगरी में अपन ने डिवाइड कर लिया। एक तो एनर्जी गिविंग, ठीक है, जो आपकी बॉडी को एनर्जी देते हैं। दूसरे बॉडी बिल्डिंग फूड, मतलब कि जिनसे हमारी बॉडी बिल्टअप होती है, बढ़ती है, ग्रो करती है। और होते हैं प्रोटेक्टिव फूड। प्रोटेक्टिव फूड का मतलब जो हमें डिसीजेस से प्रोटेक्ट करे, हमारी बॉडी को बचा के रखे, या फिर अगर कभी चोट लग जाए तो उसे रिपेयर का काम करे। तो ये सब हमारे डिफरेंट डिफरेंट फूड के कंपोनेंट्स हैं। तो उसके अकॉर्डिंग अपन ने तीन कैटेगरी बना ली, ठीक है। तो सबसे पहले एनर्जी गिविंग फूड, जो हमारे को एनर्जी देते हैं ताकि हम क्या कर सकें, चल पाए, फिर घूम पाए, हम देख पाए, हम बोल पाए। तो वो एनर्जी जब तक नहीं रहेगी तो आप नहीं बोल पाओगे। तो वो एनर्जी गिविंग फूड्स के जो कंपोनेंट हैं वो कौन से होते हैं, कार्बोहाइड्रेट और fats, ठीक है। ये सब आपको फूड में मिलता है। तो फूड जो कि कार, जिसके अंदर carbohydrates हो और fats हो, ठीक है। तो carbohydrates आपको कहाँ से मिलता है, शुगर से मिलता है और पोटैटो से मिलता है, ठीक है। इसी तरीके से एक और एनर्जी गिविंग फूड कंपोनेंट क्या है, तो वो है आपके fats. तो फैट आपको किससे मिलता है, तिल, तिल के लड्डू कई बार सुना होगा आपने, और ग्राउंड नट्स। इसके अलावा भी बहुत सारे हैं, यहाँ पर हमने सिर्फ दो दो एग्जाम्पल्स लिए हैं। तो भाई वो कंपोनेंट जो कि आपकी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड है, तो कौन आपकी बॉडी को क्या-क्या चीज़ें चाहिए, एनर्जी चाहिए, बॉडी का डेवलपमेंट चाहिए, और अगर आपकी बॉडी को कहीं से चोट लग जाए, डिसीज हो जाए, तो उसकी रिपेयरेंस और रिपेयरिंग और मेंटेनेंस हो सके, तो उसके लिए होते हैं प्रोटेक्टिव फूड्स। तो हमने पहले कौन से देखे, एनर्जी गिविंग फूड्स। तो एनर्जी गिविंग फूड्स कौन से हैं, carbohydrates एंड fats. तो कार्बोहाइड्रेट आपको किससे मिलता है, शुगर केन से मिलता है, पोटैटो से मिलता है, ठीक। इसी तरीके से कुछ बॉडी बिल्डिंग फूड कंपोनेंट्स भी होते हैं, ऐसे nutrients होते हैं जो कि आपकी बॉडी को बिल्टअप करते हैं, ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होता है, तो जिसमें है प्रोटीन। तो प्रोटीन आपको कहाँ से मिलता है? तो प्रोटीन आपको मिलता है सोयाबीन से, पीस से। तो ये सभी हमारे वो सारे कंपोनेंट्स हैं जो प्रोटीन देते हैं, है ना। अब ज़रूरी नहीं कि सिर्फ ये दो चीज़ नहीं है तो हमें प्रोटीन कहीं और से नहीं मिलेगा। मैंने आपसे कहा कि ये मैं सिर्फ दो दो एग्जाम्पल आपको बता रही हूँ, क्लियर। अब एक ऐसा कंपोनेंट होता है जो प्रोटेक्टिव फूड होता है, दैट मीन्स कि कभी डिसीज है तो उससे आपको बचाए, तो ऐसे फूड आपको मिलेंगे विटामिन से, मतलब जिसके अंदर विटामिन कंपोनेंट हो। तो ये विटामिन कहाँ से मिलता है? मिल्क से, फिशेस से। तो सब में अलग अलग तरीके का विटामिन होता है, तो जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ तो हमने एक ओवरऑल व्यू देख लिया, ओवर ओवरव्यू देख लिया कि भाई कौन-कौन से तरीके के कंपोनेंट ऑफ फूड होते हैं और वो क्यों हमारी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड है। तो भाई ये चार्ट को अच्छी तरीके से देख लो, अगर ये दिमाग में रहेगा आपके हमेशा तो आपको पता रहेगा कि भाई इतने सारे कंपोनेंट्स हैं जो हमें फूड से मिलते हैं, वैरायटी ऑफ फूड से मिलते हैं और हमारी बॉडी को क्या करते हैं, एनर्जी देते हैं, हमारी बॉडी को ग्रो करवाते हैं और हमें प्रोटेक्ट करते हैं बहुत सारे जर्म्स से। चलिए तो अब अपन शुरुआत करते हैं एक एक कंपोनेंट के बारे में पढ़ने आ, के बारे में हम पढ़ेंगे। लेकिन एक छोटा सा सवाल एक बच्चे ने मुझसे पूछा था कि do all food contain all this nutrition, क्या सारे फूड में मतलब सारे तरीके के न्यूट्रिशन होते हैं? तो जी नहीं, ऐसा नहीं होता। मैंने कहा ना कि फूड वैरायटी ही क्यों बनी हुई है, ताकि आपको अलग-अलग फूड से अलग-अलग तरीके का न्यूट्रिशन मिल सके। So no, all foods do not contain all the nutrition required by the by our body. So that is the reason we add different items in our meal. तो इसलिए हम बहुत सारे आइटम्स रखते हैं, दाल रखते हैं, चावल रखते हैं, सैलेड रखते हैं, कर्ड रखते हैं, ताकि हमें बहुत सारी चीज़ें मिल सके। ठीक है, तो अब अपन न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे कार्बोहाइड्रेट, कि कार्बोहाइड्रेट आपको मिलता कहाँ से है, इसमें ऐसी कौन-कौन सी चीज़ होती है जो कि हमारी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड है और कौन-कौन से तरीके के फूड से हमें ये कार्बोहाइड्रेट मिल जाता है। सो, Carbohydrates क्या है? Carbohydrates जिसको आप कार्ब्स भी कहते हो, बेसिकली ये शुगर मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि आपकी बॉडी में जब जाते हैं तो बॉडी उसकी मदद से ग्लूकोज बनाती है। इसलिए हम कहते हैं कि जो कार्बोहाइड्रेट है वो एक एनर्जी गिविंग कंपोनेंट है जो आपकी बॉडी को एनर्जी देता है। तो याद रखिएगा carbohydrates इन शॉर्ट्स आप जिसको कार्ब्स कहते हो। अब आपने कहीं सुना होगा भाई गुड कार्ब्स और बैड कार्ब्स होते हैं, जिसमें हाई कार्ब्स हो और लो कार्ब्स हो। तो गुड कार्ब्स का मतलब वो होता है जो कि आपकी बॉडी में जाकर के धीरे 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 शुगर निकालते हैं, ठीक है। और बैड कार्ब्स वो होते हैं जो तुरंत जाकर के शुगर निकालते हैं, ठीक है। तो हमारी बॉडी के लिए ये ज़रूरी होता है कि हम ऐसे कार्ब्स लें जो कि धीरे धीरे उस शुगर को निकालते हैं, क्योंकि शुगर क्या है, ज़्यादा होना भी हमारे लिए डेंजरस है, ठीक है। क्योंकि अगर ज़्यादा हो जाएगा तो कभी-कभी शुगर कंटेंट अगर बढ़ जाता है तो हमें कई सारे तरीके की डिसीजेस हो सकती हैं, हमारी बॉडी को बहुत सारा नुकसान हो सकता है। इसीलिए गुड कार्ब्स और बैड कार्ब्स आपने कहीं सुने होंगे।
चलिए तो वापस आ जाते हैं भाई कि कार्बोहाइड्रेट जिसको आप कार्ब्स कहते हो, बेसिकली ये होते हैं शुगर मॉलिक्यूल्स जो कि हमारी बॉडी में जाते हैं तो हमारी बॉडी ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाती है, उसे ग्लूकोज में कन्वर्ट करती है और जो हमारी बॉडी के ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करेगा और हमें एनर्जी देता है। ठीक है, अब अगर बात आती है कि भाई ये जो कार्बोहाइड्रेट है उससे एनर्जी मिलती है तो ये मिलता कहाँ से है, तो कुछ तो आपको इन पिक्चर्स से दिख जाएगा, या फिर अगर मैं आपको बताऊं तो आपको ब्रेड, बीन्स या spaghettis, soft drinks, cookies, potatoes, इन सभी से आपको ये कार्बोहाइड्रेट मिल सकता है। क्लियर है? तो कार्बोहाइड्रेट के जान, को जानने के लिए इसके कुछ ज़रूरी पॉइंट्स हमने यहाँ लिखे हुए हैं, ताकि क्योंकि कभी ये होता है कि अपन चीज़ें समझ लें लेकिन अगर लिखा ही नहीं कुछ ज़रूरी पॉइंट तो वो आपको याद नहीं रहेंगे। तो फिर इसके ज़रूरी पॉइंट्स हैं carbohydrates और कार्ब्स आर शुगर मॉलिक्यूल। ये पॉइंट याद रखिएगा, क्या है ये शुगर मॉलिक्यूल्स होते हैं। ठीक है, carbohydrates और carbs are sugar molecules. Our body breaks down carbohydrate into glucose, है ना। हमारी बॉडी क्या करती है, इन carbohydrates को ग्लूकोज में तोड़ती है। किसमें तोड़ देती है? ग्लूकोज में। मतलब तोड़ने का मतलब क्या है कि मान लीजिए आपने खाया ब्रेड, ठीक है, आपने खाया ब्रेड, वो गया आपके पेट के अंदर स्टमक में, उस स्टमक से वहां से कार्बोहाइड्रेट का जो कंटेंट था वो निकाला, ठीक है। अब इस कार्बोहाइड्रेट पर आपके जो बॉडी के अंदर आ रही है ऑक्सीजन, उसने किया रिएक्ट। अब उससे क्या बनेगा, उससे बनता है शुगर, ठीक है, जो कि ग्लूकोज, जो कि आपकी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड है, जिससे एनर्जी मिलती है, ठीक है। तो बेसिकली जब आप कोई चीज़ खाते हैं तो फिर उसके बाद वो एक ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट होती है जो आपकी बॉडी को चाहिए। अब आपकी बॉडी के अंदर क्या ऑयल बहता है? नहीं। क्या हमारी बॉडी के अंदर आप जो पोटैटो कुकीज़ खाते हैं वो मिल जा मिल बहते हुए रहते हैं और आपको उससे एनर्जी मिलती है? नहीं। हमारे अंदर होता है ब्लड, तो उस ब्लड को जिस फॉर्म में वो फूड चाहिए होता है हमारी बॉडी उसे उस फॉर्म में कन्वर्ट करती है, ठीक है। सो ग्लूकोज बेसिकली आपके ब्लड में होता है, दैट मीन्स शुगर कंटेंट में होता है, जो कि हमारी बॉडी के सेल्स को, हमारे टिश्यूज को, हमारे ऑर्गन्स को, एक जो बॉडी है वो सेल्स, टिश्यू, ऑर्गन सबसे मिलकर के बनी होती है, तो उन सभी को यही जो ग्लूकोज है वो एनर्जी देने का काम करेगा, ठीक है। तो भाई हमने कार्बोहाइड्रेट खाए, carbohydrates मतलब पोटैटो कुकीज खाए जिनके अंदर carbohydrates थे जो कि बने ग्लूकोज में, और वो ग्लूकोज जाकर के एनर्जी हमारे सारे टिश्यूज, छोटे छोटे जितने भी टिश्यूज हैं हमारी बॉडीज में, हमारे जितने भी ऑर्गन्स हैं, सबको जाकर के एनर्जी देगा, ठीक है। सो ग्लूकोज और blood sugar is the main source of energy for our body, cells, tissues and organs. तो ये ग्लूकोज और ये जो ब्लड शुगर है जो कि आपको किससे मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट से मिल रहा है, यही हमारी बॉडी के इन सारे पार्ट्स को एनर्जी देता है। Okay, so mainly provide energy to our body. तो बेसिकली कार्बोहाइड्रेट को इसलिए कहा जाता है कि ये हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करने का काम करता है, ठीक है। याद रहेगा आपको ये पॉइंट। चलिए अब carbohydrates are found in a wide array of both healthy and unhealthy foods. अब ये जो carbohydrates हैं, ठीक है, ये बेसिकली हमारे हेल्दी फूड्स के साथ साथ अनहेल्दी फूड्स में भी मिल जाते हैं। जैसे कि हेल्दी फूड्स की बात करें तो आपके बीन्स, मिल्क, पोटैटोज, इन सभी में तो ये चीज़ मिलती ही है। साथ ही साथ आपको ये cookies, spaghetti, soft bread, soft drink, इनमें भी मिल जाती हैं। तो यहाँ पे जो पॉइंट लिखा हुआ है इसमें मैंने आपको बताया हुआ है कि कहाँ कहाँ से आपको ये कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, कौन कौन से फूड को खाने से मिलेगा। तो बिल्कुल दिमाग में याद रखिएगा, ब्रेड खाया, एक बार जब मैं ब्रेकफास्ट करने बैठा तो मम्मा ने मुझे दी ब्रेड, मिल्क और स्पैगेटी, ठीक है। इससे याद रहेगा कि हमने carbohydrates खाए। याद रखना कि एक बार जब लंच करने बैठे तो आपको मिली ब्रेड, मिल्क और स्पैगेटी। आपने मिल्क में ब्रेड को डाला, मतलब ब्रेड को मिल्क में इंसर्ट करके खा लिया और स्पैगेटी ऐसे ही खा ली, तो इससे आपको carbohydrates मिल गए। एक तरीका ये याद करने का है। और ये याद कर सकते हो कि भाई मुझे चाहिए कुकीज़ और कोल्ड ड्रिंक्स ताकि मैं देख सकूं अपनी प्यारी सी मूवी। तो इससे क्या याद रहेगा आपको कि भाई कुकीज़ और जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं वो भी कार्बोहाइड्रेट देते हैं। तो ऐसे छोटे छोटे से ना आप कहानियाँ एक पोएम टाइप बना लिया करिए ताकि आपको एक पॉइंट्स याद रहें। चलिए, तो ये तो एक छोटा सा याद करने का तरीका था। तो कार्बोहाइड्रेट जब आपको इससे मिल जाता है तो आपकी बॉडी में पहुंच जाता है ग्लूकोज, और ये ग्लूकोज हमें दे देता है energy. So basically energy glucose में कैसे, मतलब कार्बोहाइड्रेट कन्वर्ट हो जाता है, तो कार्बोहाइड्रेट के अंदर जो होते हैं वो होते हैं कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन के कंटेंट्स, ठीक है। carbohydrates में कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन कंटेंट होते हैं जो हमारी बॉडी को मेनली एनर्जी देने का काम करते हैं। और ये जो कार्बोहाइड्रेट है वो हमारी बॉडी के किस पार्ट को सबसे ज़्यादा हेल्प करता है, तो ये हमारी बॉडी के ब्रेन को, किडनी को, ठीक है, ब्रेन, किडनी, हार्ट मसल्स और हमारा जो नर्वस सिस्टम है हमारी बॉडी का, उन सबको ये काफ़ी हेल्प करते हैं, अच्छी तरीके से ये फंक्शन करें इस चीज़ के लिए। क्लियर है? सो भाई कार्बोहाइड्रेट के बारे में हमने जान लिया कि हमारे फूड का एक कंपोनेंट है carbohydrates, जो हमें ब्रेड से मिल सकता है, बीन्स से, स्पैगेटीज से भी मिल सकता है, मतलब हेल्दी और नॉन हेल्दी दोनों चीज़ों से हमें carbohydrates मिलते हैं जो कि हमारी बॉडी को एनर्जी देते हैं। और ये एनर्जी बेसिकली होती है ग्लूकोज के फॉर्म में, और ये कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी के ब्रेन पे, नर्वस सिस्टम पर, किडनी पर और हार्ट की मसल्स पर बहुत अच्छा इफेक्ट डालते हैं, बहुत अच्छी तरीके से उनको न्यूट्रिशन देते हैं ताकि वो बेहतर तरीके से काम करें, ठीक है। तो चलिए, तो carbohydrates पढ़ लिया। अब बारी आती है fats की। तो फैट जो है बेसिकली हमारी बॉडी के लिए एनर्जी का ही काम करता है। तो जैसे कार्बोहाइड्रेट एनर्जी देता है, उसी तरीके से fats भी एनर्जी देते हैं। So fat give us energy and they help to body absorb certain vitamins. और बेसिकली ये क्या होता है, कुछ कंपोनेंट हमारी बॉडी के हमारी बॉडी को बाकी के अच्छे न्यूट्रिशन अच्छी तरीके से मिल सके, इसमें भी हेल्प करते हैं। जैसे फैट, अगर फैट आपने खाया तो आपको अलग-अलग तरीके के जो विटामिन्स हैं वो हमारी बॉडी अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब करती है, ठीक है। तो फैट भी एनर्जी देता है और साथ ही साथ इसकी मदद से हम कुछ तरीके के विटामिन्स को एब्जॉर्ब कर पाते हैं। Many food naturally contain fats. अब किसी में fats होता ही है सारे फूड्स में, जैसे कि मीट में, पोल्ट्री की जितनी भी चीज़ें होती हैं, एग हो गया, मिल्क हो गया, इन सब में फैट होता है। सी फूड में फैट होता है और सीड्स में, नट्स में, एवोकाडोज एंड कोकोनट्स, तो इन सब में खुद का अं-, अंदर की फैट होगा। तो मतलब आप जब खाओगे तो आपकी बॉडी में ये फैट दिखेगा भी। तो ये फैट कैसे आपको महसूस होता है? तो बेसिकली हमारी बॉडी अगर थोड़ी सी अच्छी हेल्दी सी दिख रही है, दैट मीन्स फैट अगर दिख रहा है तो ये फैट कंटेंट उस तरह से भी हमारी बॉडी को इफेक्ट करता है, ठीक है। तो फैट के बारे में समझ गए कि ये एनर्जी देगा और आपके विटामिन को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। किससे मिलता है तो हम आपको बता चुके हैं, क्लियर। अब अपन नेक्स्ट आ जाते हैं कंपोनेंट पर जो कि हम पढ़ेंगे, तो वो है प्रोटीन। लेकिन उसके पहले ये जो सारे नाम मैंने यहाँ पर लिखे हुए थे, दैट मीन्स पोलैरिटी फॉर आपके सी फूड या फिर एवोकाडो मीट्स, मतलब जो आपको फैट देते हैं, तो फैट गिविंग कुछ और सोर्सेस हमने यहाँ लिखे हुए हैं। एग है, ठीक है, इस तरीके की फिट्स फिश फिशेज हैं, ठीक है। तो ये सारे आपके कुछ फैट गिविंग सोर्सेज हैं, राइट। नेक्स्ट आ जाते हैं proteins पर। तो प्रोटीन एक्चुअल में क्या होता है? तो मैंने आपको अभी सबसे पहले एक छोटा सा एक ग्राफ चार्ट बताया था जिसमें हमने आपको बताया कि कुछ फूड एनर्जी देते हैं और कुछ फूड हमारी बॉडी के रिपेयर के लिए ज़रूरी होते हैं, मेंटेनेंस के लिए, तो वो काम करते हैं प्रोटीन। तो ऐसे कंपोनेंट जो कि हमारी बॉडी के ग्रोथ और रिपेयरिंग के लिए ज़रूरी हो उसे हम proteins कहते हैं। So proteins are required for growth and main repairing the tissues in our body. हमारी बॉडी के टिश्यूज़ को मेंटेन करने के लिए हम प्रोटीन यूज़ करेंगे। They help in building new tissues. तो जैसा मैंने बताया टिश्यूज़ के लिए ये ज़रूरी होते हैं। ये मिलता कहाँ से है? So the source of proteins are meat, milk, fish and eggs, jackfruit, guava, avocado, apricot, blackberries, kiwi, cherries. तो they all are the sources of proteins. Okay, so protein खाना हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर प्रोटीन नहीं खाया तो हमारी बॉडी में अगर कोई डिसीज़ हुई तो वो डिसीज़ से हम इतनी जल्दी लड़ नहीं पाएंगे। कोई जर्म्स अगर हमारी बॉडी में आ जाता है तो वो प्रोटीन रिच अगर फूड आप खाते हो तो आपको जल्दी ही उससे राहत मिल जाएगी, जल्दी ही वो जर्म्स आपकी बॉडी से किल हो जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए ज़रूरी है प्रोटीन रिच फूड खाना भी। तो याद रखना ये proteins are required for the growth and repairing of tissues in our body. Tissues मतलब हमारी बॉडी छोटे छोटे टिश्यूज से मिलकर के बनी होती है। अगर वो टिश्यू कभी टूट जाए तो उसके रिपेयरिंग के लिए ज़रूरी है कि प्रोटीन कंटेंट हम खाएं। They help in building new tissues, क्योंकि अगर कुछ टूट गया है तो नए टिश्यूज बनाते हैं। Our body needs protein for building muscles and repairing bone out tissues. तो बॉर्न आउट टिश्यूज अगर जो है उनको भी रिपेयर करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। एंड द सोर्सेस ऑफ proteins, जैसे मैंने अभी आपको बताया था, एक बार और बता रही हूँ, meat, milk, fish, egg, jackfruit, guava, avocado, apricot, blackberries, kiwi and cherry are the sources of proteins. And vegetables with the most protein include broccoli, spinach, potatoes, sweet potatoes and sprouts. तो ये सारी चीज़ें हम क्योंकि लास्ट हमारी क्लास में पढ़े हुए थे, लास्ट चैप्टर जो हमने चैप्टर नंबर वन कंप्लीट किया, जिसमें मैंने आपको बताया था स्प्राउट्स क्या होते हैं, ब्रोकली क्या होती है, तो इन सब के बारे में हमने पढ़ा था। और ये सब क्या है, ये सभी प्रो, प्रोटीन रिच आपके फूड आइटम्स हैं। तो वेल अभी तो हमने हमारे कुछ आइटम्स, हमारे कुछ कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ा है जो कि मेनली हमें एनर्जी और हमारी बॉडी के ग्रोथ को और हमें अलग-अलग डिसीजेस से बचाते हैं, या अगर कोई टिश्यू हमारा डैमेज हो जाए तो उससे नया एक टिश्यू बनाने का काम करते हैं, ठीक। तो हमने कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, fats के बारे में पढ़ा पढ़ा। इसके अलावा भी और भी components of food होते हैं जो कि हम आगे पढ़ने वाले हैं, लेकिन इसी चैप्टर में कंटिन्यू करेंगे। उसके पहले मैं आपको बताऊंगी हमारे Next Video में कि अगर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट को टेस्ट करना हो कि किसी पर्टिकुलर फूड में क्या ये प्रोटीन या ये क्या ये न्यूट्रिशन है या नहीं, तो इसको कैसे करेंगे, तो ये जानेंगे हम हमारे Next Video में। अब आपको क्या करना है कि अगर आपने इसके पहले का video नहीं देखा या चैप्टर नंबर वन नहीं पढ़ा है तो वो आप देख सकते हैं Magnet Brains पर जाकर के। आपको क्या करना है, क्लास सिक्स सिलेक्ट करना है। जैसे ही क्लास सिक्स आप सिलेक्ट करेंगे तो आपको इस तरीके की एक स्क्रीन दिखेगी जिसमें आप अपनी क्लास को सिलेक्ट कर लीजिए, जैसे आपने Science पे वॉच नाउ किया। ओके, जैसे ही Science पर जाते हैं तो आपको नीचे चैप्टर दिखेगा, चैप्टर नंबर वन जैसे आपको दिख रहा है। आपको जो भी टॉपिक पढ़ना है उस पर क्लिक कर दीजिए तो video ओपन हो जाएगा। video को पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपको टॉपिक क्लियर होता है, ठीक है। क्योंकि अगर अधूरा video देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा और आप कमेंट सेक्शन में लिखोगे अरे हमें समझ में नहीं आया एंड ऑल। तो भाई ऐसा नहीं है, पूरा video देखो, टॉपिक ज़रूर समझ में आएगा। और अगर पसंद आए तो भाई बिल्कुल लाइक करिए, कमेंट करके हमें बताइए और इसे शेयर ज़रूर करिएगा अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ, दैट मीन्स जो सिक्स्थ में है और उनके साथ जो आपसे बड़ी या छोटी क्लास में है, क्योंकि हमारे पास है hundred percent free classes from kindergarten to class twelve, मतलब छोटी सी क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के सभी क्लासेस के ऑनलाइन video लेक्चर्स हैं, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। अब आप ये सोचेंगे कि दो लेक्चर पढ़ाने के बाद, दो चैप्टर कंप्लीट करवाने के बाद आपसे कोई फी ली जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको पूरा सिलेबस करवाया जाएगा, आपके एग्जाम की preparation, revision videos, test paper सब कुछ दिया जाएगा, सब कुछ free of cost Magnet Brains पर। सब कुछ मिले आपको, इसके लिए क्या ज़रूरी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप जब चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको सारी रिसेंट अपडेट जल्दी से जल्दी मिल जाती है। तो अब हम मिलेंगे हमारी Next Video में, जहां हम पढ़ेंगे test of different food items, मतलब सारे फूड आइटम्स पे टेस्ट करेंगे और ये जानेंगे कि किसमें किस तरीके का न्यूट्रिशन है। Okay, till then stay happy, stay healthy, thank you so much.